नमस्कार, TARGETON ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में मैं N.K Singh आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। एक नई शुरुआत के साथ, एक नए जोश और उमंग के साथ में आप सभी लोगों का इस्तकबाल करता हूं यूपीपीसीएस प्री 2022 के लिए। मैं N.K Singh आप सभी लोगों के साथ में साइंस एंड टेक के साथ में जुड़ा रहूंगा। जैसा कि आप सभी ये जानते हैं कि आपके यूपीपीसीएस प्री के सिलेबस में विज्ञान एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, तो उस विज्ञान विषय के साथ में मैं N.K Singh आप सभी लोगों के साथ में जुड़ा रहूंगा और प्रयास रहेगा कि हर बार की तरह बहुत बेहतर और चुनिंदा जो भी प्रश्न सेलेक्ट किए जाते हैं आयोग की तरफ से, उन सारे प्रश्नों की तैयारी बहुत जोरदार तरीके से कॉन्सेप्ट के साथ में आपको पढ़ा देना, लिखा देना, समझा देना। यहां पर आज एक Demo Class के माध्यम से मैं आपसे कुछ मूलभूत अवधारणात्मक समझ पर बात करना चाहता हूं और साथ ही साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसको आप रिस्पिरेटरी सिस्टम के नाम से जानते हैं, जिसको आप श्वसन तंत्र के नाम से जानते हैं, उसको भी आज मैं डील करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले कुछ बातें ध्यानपूर्वक सुनने का प्रयास करिएगा। अगर आप यूपीपीसीएस प्री के सिलेबस को ध्यानपूर्वक पढ़ने की कोशिश करेंगे तो उसमें विज्ञान विषय को लिखा गया है सामान्य विज्ञान, यानी कि जनरल साइंस। लेकिन अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर को उठाकर देखेंगे तो उसमें विज्ञान के साथ ही साथ में टेक्नोलॉजी के पोर्शन से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इस वजह से मैं अब की बार जनरल साइंस के साथ ही साथ में टेक्नोलॉजी के उस पोर्शन को भी डील करने की कोशिश करूंगा जहां से यूपीपीसीएस में सवाल पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं। मैं बार-बार हर एक जो भी बैच में मैं पढ़ाने जाता हूं, सबसे पहले मैं उनसे यही बात कहता हूं कि अगर आप अपनी तैयारी को पूर्ण रूप देना चाहते हैं तो दो बातों का बहुत ही ध्यान रखिएगा। पहली चीज होती है सिलेबस, पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम को खूब अच्छे ढंग से एक बार, दो बार, दस बार अच्छे तरीके से देख लीजिए और जब पाठ्यक्रम आप देख लें तो उसके बाद प्रीवियस ईयर के पेपर पर चले जाएं, क्योंकि ये दोनों चीज ऐसी चीज हैं जो आपकी पढ़ाई को, जो आपकी तैयारी को एक नई दिशा देते हैं। बिना पाठ्यक्रम के और बिना प्रीवियस ईयर के पेपर देखे बिना आप अपने आप का सही मूल्यांकन नहीं कर पाते हैं। आपकी तैयारी कितनी पुख्ता है, आप किस विषय में ज्यादा स्ट्रेंथ रखते हैं या कौन सा पोर्शन आपका कमजोर है, ये प्रीवियस ईयर का पेपर ही देगा, ये प्रीवियस ईयर का पेपर ही बताएगा। इस लिहाज से मैं आप सभी लोगों से ये निवेदन करूंगा कि सबसे पहले प्रीवियस ईयर के पेपर को आप देखिए, उसके बाद बहुत ढेर सारी चीजें आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगी।
जनरल साइंस के पोर्शन में आप सभी ये जानते हैं कि बायोलॉजी का खंड, फिजिक्स का खंड और केमिस्ट्री का खंड, ये तीन भाग जुड़े होते हैं। अगर आप यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो मुझे ये पता होना चाहिए और आपको भी ये पता होना चाहिए कि किस प्रकार से ट्रेंड बदल रहा है। प्रतिवर्ष अगर आप प्रश्न पत्रों को देखेंगे तो आप ये समझ जाएंगे कि जो फैक्ट आधारित क्वेश्चन होते थे अब उनके पूछे जाने की संख्या कम हो गई है। अब अवधारणात्मक समझ पर एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाने की परंपरा शुरू हो चुकी है। तो मैं इस बैच में प्रयास करूंगा बिल्कुल शून्य से शिखर तक की तैयारी कराने के लिए मैं प्रयासरत रहूंगा। मेरा प्रयास रहेगा कि जिनका आर्ट बैकग्राउंड भी है, जो विज्ञान विषय, जो साइंस का एस भी ना जानते हों, उनको भी बहुत आसान तरीके से विज्ञान विषय आपको समझा दूं, बता दूं और निश्चित रूप से आप कॉन्फिडेंस फील करेंगे। ये मैं आप सभी लोगों से प्रॉमिस करता हूं कि जब आप लगभग पांच या छह ही क्लास अगर आप अटेंड करेंगे तो निश्चित रूप से आपको अंदर से ऐसी अनुभूति होगी कि हमें विज्ञान आ गया। और विज्ञान एक ऐसा सेगमेंट है, साइंस एक ऐसा सेगमेंट है जिसको पढ़ने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि यूपीपीसीएस में जितनी महत्वपूर्ण भूमिका ये निभाएगा वो तो ठीक है, लेकिन दैनिक जीवन में भी हमको विज्ञान विषय के बारे में जानकारी होनी चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि हम कैसे श्वसन करते हैं। हमें पता होना चाहिए कि जब हम श्वास लेते हैं तो ऑक्सीजन जब जाता है हमारे शरीर के भीतर तो आखिरकार वो करता क्या है। क्यों हम रोटी और चावल को खाते हैं, पानी को पीते हैं तो हम जिंदा रह लेते हैं, और क्यों हम ये नहीं खा पाते हैं तो हम मृत के कगार पे पहुंच जाते हैं। आखिरकार इसके पीछे कारण क्या है? हम कैसे सोच पाते हैं, हम कैसे देख पाते हैं, हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम कैसा है, हमारा रिप्रोडक्शन सिस्टम कैसा है, उन सारी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम बात करेंगे। क्योंकि अगर आप बायोलॉजी के खंड को ही केवल अगर देख लें तो बायोलॉजी के खंड के अंतर्गत थोड़ा सा मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं सिलेबस, उसके बाद आता हूं टॉपिक पर। अगर केवल और केवल बायोलॉजी के खंड को अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि बायोलॉजी में दो खंड जुड़े हुए हैं। एक जूलॉजी जिसमें हम जंतुओं का अध्ययन करते हैं, विशेषकर मनुष्य का, यानी कि ह्यूमन फिजियोलॉजी की बात करते हैं, और दूसरा बॉटनी जिसमें हम वनस्पति विज्ञान का अध्ययन करते हैं। तो बायोलॉजी के सेक्शंस को ही अगर आप देख लेंगे तो कम से कम यह 15 से 16-17 चैप्टर में यह विभाजित है।
इसी में हम साइटोलॉजी पढ़ेंगे, डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ेंगे, रिस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ेंगे, एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ेंगे, नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे, एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ेंगे, न्यूट्रिशन पढ़ेंगे, ह्यूमन डिजीज पढ़ेंगे, उसके बाद प्लांट टिश्यू पढ़ेंगे। बहुत ढेर सारे चैप्टर्स को आपको पढ़ना है। तो कुल मिलाकर एक बड़े खंड को आप कवर करने की कोशिश करेंगे मेरे साथ में, और इसके लिए पर्याप्त समय भी चाहिए मुझको। मैं बिल्कुल हड़बड़ाहट में नहीं और बिल्कुल तथ्यात्मक जानकारी आप तक प्रेषित नहीं करूंगा। मेरा प्रयास रहेगा कि बिल्कुल अवधारणात्मक समझ के साथ में सारी की सारी चीजों को मैं आप तक पहुंचाता रहूंगा। तो आज मैं एक महत्वपूर्ण खंड है ना की शुरुआत करने चल रहे हैं। एक चैप्टर को हम पढ़ने की कोशिश करने चल रहे हैं जिसका नाम है रिस्पिरेटरी सिस्टम। तो ध्यान से थोड़ा सा समझते रहिएगा। रिस्पिरेटरी सिस्टम, रिस्पिरेटरी सिस्टम को कहा जाता है क्या? रिस्पिरेटरी सिस्टम को कहा जाता है श्वसन तंत्र। इसे क्या बोला जाता है? इसे कहा जाता है श्वसन तंत्र। श्वसन तंत्र कहा जाता है, श्वसन तंत्र। श्वसन तंत्र ध्यान से समझिएगा। जब आप बायोलॉजी पढ़ेंगे तो एक शब्द आपको बड़ा कॉमन मिलेगा और वो शब्द क्या होगा? वह शब्द है सिस्टम, वह शब्द है तंत्र। यूपीपीसीएस बिटवीन द लाइंस चीजों को खोजने की कोशिश करता है। यूपीपीसीएस की अगर आप पेपर देने जाएंगे या यूपीएससी के पेपर को आप डील करने जाएंगे तो उनकी एक खास बात होती है कि वो शब्द आप समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं, वहां से क्वेश्चन पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत अधिक होती है। तो तंत्र क्या होता है, सिस्टम क्या होता है, पहले इसको समझो। श्वसन को हम बाद में समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम कहते हैं blood circulatory system, digestive system, excretory system, endocrine system. तो ये सिस्टम है क्या, ये तंत्र क्या है? जब बहुत ढेर सारी संरचनाएं मिलकर किसी एक कार्य को संपादित करती हैं तो ऐसे संरचनाओं के समूह को सिस्टम कहा जाता है, ऐसे समूह को हम तंत्र कहते हैं। जब हम पाचन तंत्र कहते हैं तो उसमें मुख गुहा, छोटी आंत, बड़ी आंत, ग्रास नली, ग्रसनी, ये सभी मिलकर केवल एक कार्य को करते हैं और वो क्या है? पाचन का। इसी वजह से वो तंत्र है। जब हम ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं तो रुधिर में आरबीसी भी आती है, डब्ल्यूबीसी भी आती है, प्लेटलेट्स भी आता है, ह्यूमन हार्ट को भी हम अध्ययन करते हैं। इसी वजह से वो एक सिस्टम है, एक तंत्र है।
कभी-कभी आप पेपर देने जाते हैं यूपीपीसीएस का और पेपर लीक हो जाता है तो आप कहते हैं कि पूरा सिस्टम ही खराब है। तो इसका मतलब है कि आप उसमें पीएम साहब को, सीएम साहब को, स्थानीय डीएम साहब को, वहां के चौकीदार तक को आप उसमें इंक्लूड कर देते हैं। तो तंत्र का मतलब पहले समझो कि तंत्र होता क्या है, सिस्टम होता क्या है। जब कई ढेर सारी चीजें मिलकर एक साथ कार्य करती हैं तो वो क्या बनाती हैं, वो तंत्र बनाती हैं, वो सिस्टम बनाती हैं। अब यहां पर समझना ही ये है श्वसन, यानी कि रिस्पायरेशन किसे कहा जाता है, श्वसन किसे कहा जाता है, रिस्पायरेशन किसे कहा जाता है, समझिएगा। श्वसन क्या होता है। आमतौर पे अगर रिस्पायरेशन के विषय में पूछा जाए तो आप यही कहेंगे, या बहुत ढेर सारे लोगों की समझ यही होगी कि श्वास को लेना और श्वास को छोड़ना यह श्वसन होता है। नहीं, श्वसन ये नहीं होता, इसे ब्रीदिंग कहा जाता है। अभी मैं उस स्टेप पे आऊंगा। श्वसन की जो डिफिनीशन एनसीईआरटी में लिखी गई है वो ये लिखी गई है कि ऑक्सीजन के प्रेजेंट में, यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ठीक है, ऑक्सीजन की क्या उपस्थिति में, या, या ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, या ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, या ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज का विखंडन करके, ग्लूकोज का विखंडन करके, ग्लूकोज का विखंडन करके, ग्लूकोज का विखंडन करके ऊर्जा प्राप्त करने की क्रिया को, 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 ऊर्जा प्राप्त करने की क्रिया को श्वसन कहा जाता है। क्रिया को श्वसन कहा जाता है, श्वसन कहा जाता है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि श्वसन का मूल उद्देश्य है क्या? श्वसन का मूल उद्देश्य है ऊर्जा प्राप्त करना। इस पॉइंट को समझिएगा। श्वसन का मूल उद्देश्य क्या है? श्वसन का मूल उद्देश्य है ऊर्जा प्राप्त करना, यानी कि एनर्जी मिलनी चाहिए, ऊर्जा मिलेगी तभी वो श्वसन है। और वो ऊर्जा कैसे मिलेगी? वो ऊर्जा तब मिलेगी जब हम ऑक्सीजन को ग्रहण करेंगे, या कभी-कभी बिना ऑक्सीजन के भी ग्लूकोज को विखंडित किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर अगर मैं साधारण शब्दों में अब आपको समझाने का प्रयास करूं तो ध्यान से समझिएगा। हमारा जो शरीर है, हमारा जो बॉडी है, हमारा जो शरीर है, वह बॉडी किससे मिलकर बना हुआ है? वह ऑर्गन से मिलकर बना होता है, वह अंगों से मिलकर बना होता है। और ये जो अंग होते हैं, ये अंग किससे मिलकर बने होते हैं? ये अंग मिलकर बने होते हैं टिश्यू से, यानी कि ऊतक से मिलकर बने होते हैं।
और ये टिश्यू जो होते हैं ये किससे मिलकर बने होते हैं? सेल से मिलकर बने होते हैं, या जिसे हम कोशिका नाम देते हैं। तो कुल मिलाकर हमारा जो बॉडी है, हमारा जो शरीर है, वह शरीर की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? सेल होती है, कोशिका होती है। और हमारे शरीर में कार्य कौन करता है? तो हमारे शरीर में कार्य भी कोशिका करती है। लेकिन कोशिका कब तक कार्य करेगी? कोशिका तब तक कार्य करेगी जब तक उसके पास में ऊर्जा रहेगी। जैसे गाड़ी के पास तब तक ऊर्जा है जब तक उसके पास में पेट्रोल है। पेट्रोल समाप्त, ऊर्जा समाप्त और गाड़ी खड़ी हो गई, बाइक आपकी खड़ी हो गई। आप पुनः पेट्रोल डलवाते हैं, पुनः उसको ऊर्जा मिलती है और पुनः वह चलने लगती है। वैसे ही हमारी कोशिका भी है। हमारे शरीर में हम कहते हैं कि हम कार्य कर रहे हैं, हम का मतलब हमारा शरीर कार्य कर रहा है, और शरीर का मतलब क्या है? कोशिका। हमारी कोशिका कार्य कर रही है। तो हमारी कोशिका में ये ऊर्जा कैसे मिलेगी, इस पर कंसंट्रेट रहिए। ये ऊर्जा कैसे मिलेगी? ये ऊर्जा मिलेगी किस रूप में? तो याद रख लीजिएगा, कोशिका को ऊर्जा जो मिलती है वह किस रूप में मिलती है? वह एटीपी के फॉर्म में मिलती है। आगे से जब भी मैं एटीपी कहूंगा तो एटीपी को आप ऊर्जा समझिएगा, यानी कि हमारी गाड़ी रूपी शरीर का ये एटीपी पेट्रोल है जिससे हमारा शरीर चलेगा, जिसको हम एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। अब सवाल ये उठता है कि एटीपी कैसे पहुंचेगी कोशिका के पास, सेल के पास कैसे एटीपी पहुंचेगी? तो सेल के पास एटीपी पहुंचने के दो सोर्स हैं। कितने सोर्स हैं? दो सोर्स हैं, याद रख लीजिएगा। दो सोर्स होते हैं सेल के पास एटीपी प्राप्त होने की। पहली क्या? पहली शर्त होती है ग्लूकोज। ग्लूकोज होना चाहिए कोशिका के पास। अगर ग्लूकोज है और क्या है? ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन ग्लूकोज को विखंडित करता है, तोड़ता है, और तोड़ने के बाद एटीपी मिलती है, ऊर्जा मिलती है, और हमारी कोशिका कार्य करती है, यानी कि हमारा पूरा का पूरा शरीर कार्य करने शुरू कर देता है। यानी कि ये जो ऑक्सीजन हम ग्रहण करते हैं, ये ऑक्सीजन क्यों ग्रहण किया जाता है, इसका उत्तर आज से जान लीजिए। ये ऑक्सीजन को इस वजह से ग्रहण किया जाता है क्योंकि यह ग्लूकोज को तोड़ पाए, क्योंकि यह ग्लूकोज को विखंडित कर पाए। अगर यह ग्लूकोज को विखंडित न कर पाए तो ऐसे ऑक्सीजन का कोई भी मोल नहीं है, याद रख लीजिएगा। इसी वजह से कहा गया है कि श्वसन का मतलब यह नहीं है कि श्वास को लेना। ऑक्सीजन रहे, ऑक्सीजन प्रेजेंट रहे या ऑक्सीजन अनुपस्थित रहे या ऑक्सीजन एब्सेंट रहे, कोई मतलब नहीं है। मतलब किससे है कि ग्लूकोज का विखंडन होकर क्या मिलना चाहिए, ऊर्जा मिलनी चाहिए।
इसी वजह से जब आप श्वसन को, इसी वजह से जब आप श्वसन को दिखाने की कोशिश करते हैं तो आप क्या होता है देखिएगा, C six H twelve O six, ये क्या है? ग्लूकोज। ग्लूकोज को तोड़ा जाता है किसकी उपस्थिति में? ऑक्सीजन की उपस्थिति में तोड़ा जाता है। तो क्या निकलता है? तो याद रख लीजिएगा CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प यानी कि जल, और याद रख लीजिएगा ऊर्जा। ये श्वसन का फार्मूला होता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो याद रख लीजिएगा श्वसन का यही फार्मूला होता है। तो श्वसन का मतलब श्वास लेना नहीं होता है, श्वसन का मतलब होता है कि ग्लूकोज को तोड़कर ऊर्जा प्राप्त करना। ग्लूकोज को तोड़कर ऊर्जा प्राप्त करना, ये मूल उद्देश्य होता है किसका? श्वसन का। यहां पे दो बातों को और जरा ध्यान रखिएगा। <clears throat> पहली बात तो ये कि ये जो श्वसन की अभिक्रिया है, ये जो रासायनिक अभिक्रिया है, अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पे ऑक्सीकरण हो रहा है, ठीक है। क्या हो रहा है? ऑक्सीकरण हो रहा है, याद रख लीजिएगा। यहां पर ग्लूकोज का क्या हो रहा है? ऑक्सीकरण हो रहा है, याद रख लीजिएगा। यही कारण होता है कि ग्लूकोज टूट रहा है, विखंडित हो रहा है, अलग हो रहा है, और क्या निकल रहा है? ऊर्जा, जिससे हमारा शरीर गर्म है, जिससे हमारा शरीर कार्य कर रहा है। यही कारण होता है कि जब व्यक्ति मरता है तो वो ठंडा हो जाता है, क्योंकि उसकी बॉडी में अब क्या नहीं है? ऊर्जा नहीं है, उष्मा नहीं है। इसी वजह से उसकी बॉडी क्या हो जाती है? वो ठंडी हो जाती है। और अगर आप जानें तो उपापचयी क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं, एक अपचय होता है, दूसरा उपचय होता है, आप जानते होंगे। तो याद रख लीजिएगा, श्वसन की अभिक्रिया जो है यह एक प्रकार की अपचयी अभिक्रिया है, ठीक है। एक प्रकार की कैसी अभिक्रिया है? तो यह एक प्रकार की अपचयी अभिक्रिया है। यह भी बात को आप ध्यान में रखते रहिएगा, ठीक है। यह भी बात आप याद में रखिएगा कि इसमें ग्लूकोज का क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है, और यह यानी कि श्वसन एक प्रकार की अपचयी अभिक्रिया होती है। अपचयी अभिक्रिया क्या होती है? जब किसी चीज का विखंडन होता है तो वो अपचय, और जब किसी चीज का निर्माण होता है तो वो क्या होता है? उपचय। और अपचय और उपचय मिलकर बनता है क्या? उपापचय, यानी कि जिसको हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं, है ना। उस पे हम किसी दिन अन, आ, किसी अन्य दिन हम बात करेंगे। तो कुल मिलाकर आपने क्या सीख लिया? आपने यह सीख लिया कि श्वसन का मूल्य उद्देश्य क्या है। श्वसन का मूल्य उद्देश्य है ऊर्जा प्राप्त करना, ठीक है, ऊर्जा प्राप्त करना। अब श्वसन यानी कि रिस्पायरेशन, यह दो हिस्सों में बट गया। कितने हिस्सों में बट गया? यह दो हिस्सों में बट गया। उद्देश्य क्या है? ऊर्जा प्राप्त करना। और मैंने बताया था कि ऊर्जा दोनों से मिल सकती है, ऑक्सीजन की प्रेजेंट में भी, ऑक्सीजन के एब्सेंट में भी। तो यानी कि श्वसन दो तरीके से भी हो सकता है, ऑक्सीजन के प्रेजेंट में भी हो सकता है और ऑक्सीजन के एब्सेंट में भी हो सकता है।
यही तो ऑक्सीजन के प्रेजेंट में भी हो सकता है, ऑक्सीजन के एब्सेंट में भी हो सकता है श्वसन की क्रिया। तो याद रख लीजिएगा, अगर मैं आपको कहने, अगर मैं आपको बताने का प्रयास करूं तो याद रख लीजिएगा ये जो रिस्पायरेशन होता है, ये रिस्पायरेशन दो प्रकार का होता है। एक रिस्पायरेशन होता है जिसको आप नाम देते हैं क्या, जिसको आप नाम देते हैं ऑक्सी श्वसन, यानी कि एरोबिक, जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, जिसमें ऑक्सीजन पाया जाता है। और दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है अनाक्सी। दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है अनाक्सी। और अनाक्सी का मतलब क्या होता है, अनाक्सी का मतलब होता है जिसमें ऑक्सीजन नहीं पाया जाता, जिसमें ऑक्सीजन नहीं पाया जाता, जिसमें ऑक्सीजन नहीं पाया जाता। अगर ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज को तोड़कर ऊर्जा प्राप्त किया जा रहा है तो वह ऑक्सी, और अगर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज को तोड़कर ऊर्जा प्राप्त किया जा रहा है तो उसको हम बोलते हैं अनाक्सी। आशा करूंगा कि यहां तक कोई समस्या आपको नहीं होगी। तो रिस्पायरेशन दो प्रकार का हो गया, ऑक्सी और अनाक्सी। अब आप कहेंगे सर हम तो श्वास लेते हैं तो ऑक्सीजन ना रहे तो क्या हम जीवित रहेंगे? नहीं भाई, ये आपकी बात नहीं हो रही, ये कुछ जीवों की बात हो रही है। अभी मैं जब बात करूंगा अनाक्सी श्वसन पे तो मैं बताऊंगा कि वे कौन-कौन से जीव हैं जिनमें अनाक्सी श्वसन की क्रिया संपादित होती है। तो अगर मैं आक्सी और अनाक्सी दोनों को कंपेयर करके अध्ययन करना शुरू करूं तो पहले हम एक-एक करके सारी चीजों को समझते हैं। देखिएगा क्या-क्या सवाल पूछा जा सकता है, क्या-क्या सवाल बन सकता है, उन सारी चीजों को एक ग्राफ की मदद से ही समझ लेने, समझ लेते हैं तो वो ज्यादा बेहतर है। देखिएगा यहां पे मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि आक्सी और अनाक्सी में क्या बेसिक डिफरेंट होता है, क्या बेसिक अंतर होता है, समझने का प्रयास करिएगा। पहला तो अंतर यही है कि यहां पे ऑक्सीजन प्रेजेंट रहेगा और यहां पर ऑक्सीजन क्या रहेगा, एब्सेंट रहेगा। एनारोबिक अनाक्सी ऑक्सीजन नहीं, एरोबिक या ऑक्सीजन रहेगा। ये पहला पॉइंट आप याद रखेंगे। दूसरा पॉइंट याद रख लीजिएगा कि ये जो ऑक्सी श्वसन की क्रिया होती है यह कोशिका के कहां पे संपन्न होती है, तो याद रख लीजिएगा यह कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है। यह कहां पे संपन्न होती है, तो यह कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है, याद रख लीजिएगा। और ये कहां पे संपन्न होती है, तो याद रख लीजिएगा यह कोशिका के साइटोप्लाज्म में संपन्न होती है। साइटोप्लाज्म का मतलब समझ रहे हैं कोशिका द्रव्य।
आप कोशिका पढ़ते हैं तो आप ये कहते हैं कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है, तो आप कहते हैं कि कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया है। तो कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया कैसे है? क्योंकि यही वह हिस्सा है जो क्या देता है? पावर। यही वह हिस्सा है जो क्या देता है? ऊर्जा देता है। इसी वजह से इसको पावर हाउस कहा जाता है, इसी वजह से इसको विद्युत गृह कहा जाता है। उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे कारण यही है कि माइटोकॉन्ड्रिया ही वह प्लेस है, माइटोकॉन्ड्रिया ही वह स्थान है जहां पर ग्लूकोज को तोड़कर, जहां पर ग्लूकोज को विखंडित करके ऊर्जा की प्राप्ति किया जाता है। अब यहां पे समझने का प्रयास करिएगा दूसरी बात कि ये जो ऑक्सी श्वसन की क्रिया होती है ये माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, और इसके यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में यदि ग्लूकोज को जलाया जाता है तो 686 किलो कैलोरी ऊर्जा निकलती है। कितनी निकलती है? लगभग, ये लगभग में वैल्यू है, तो लगभग 686 किलो कैलोरी। अगर ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज टूटा तो याद रख लीजिएगा लगभग 686 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होगी। लेकिन याद रख लीजिएगा अगर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज टूटा तो याद रख लीजिएगा केवल और केवल और केवल और केवल और केवल कितना, 56 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होगी। कितनी? 56 किलो, केवल 56 किलो ऊर्जा मुक्त होगी। यह भी बात याद रख लीजिएगा। अब यहां पे आगे बात करते हैं। आपके मन में आ रहा होगा कि सर ये ऑक्सी किसमें होता है, अनाक्सी किसमें होता है, तो इस पे भी बात कर लेते हैं। सभी विकसित जीव जो होते हैं, याद रख लीजिएगा, सभी विकसित जीव, सभी विकसित जीव, जितने भी विकसित जीव होते हैं, जितने भी विकसित जीव होते हैं, उन सभी विकसित जीवों में ऑक्सी श्वसन की क्रिया होती है। मनुष्य हो गया, कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गया, भैंस हो गई, गाय हो गया, भेड़ हो गया, बकरी हो गया, ऑक्सीजन होना चाहिए। इसी वजह से हम ऑक्सीजन को जीवनदायिनी गैस कहते हैं, क्योंकि हमारे अंदर कौन सा रिस्पिरेशन होता है? ऑक्सी श्वसन होता है। तो अनाक्सी श्वसन किसमें होगा? अब यहां से बात आपको समझ में आएगी। अनाक्सी श्वसन की क्रिया जो होगी कहां कहां पे होती है समझिए। अनाक्सी श्वसन की क्रिया फलों की फल भित्तियों पर होती है, याद रख लेना, फलों की फल भित्ति पर। फल भित्ति नहीं समझ में आया होगा, फल भित्ति का मतलब आप इस तरीके से समझिएगा कि आपके फल का जो बाहरी कवच होता है, जिसको आप छिलका कहते हैं सामान्य भाषा में, वही फल भित्ति जो होती है वो अनाक्सी श्वसन करती है। ऑक्सीजन के एब्सेंट में भी वह अपने जीवन को आगे ले जा सकती है।
कैसे सर प्रूफ करिए। बचपन में आप सभी लोगों ने अपने बगल के कोई भी परिवार का आप देखेंगे, अगर आम का पौधा होगा तो आपने कच्चे आम जरूर तोड़े होंगे। भाई हमने तो बहुत तोड़े हैं। और उन कच्चे आम को आप घर पर रखते थे और कुछ दिनों के पश्चात वो आम आप देखते थे वो पक जाता था, या वो आम जो बहुत सॉलिड अवस्था में था, बहुत कड़ा था जब आपने तोड़ा था, वो अब क्या हो गया है, बहुत नर्म हो गया है। वो नर्म कैसे हुआ, वो कैसे पका, ध्यान से समझो। अगर वो पेड़ पर लगा होता, लटका होता, तो एक समय के बाद वह पक जाता, एक समय के बाद वो नर्म हो जाता, क्योंकि वो अपने जीवन को आगे बढ़ा रहा है। लेकिन जब आपने आम को तोड़कर उसके अलग कर दिया, पेड़ से अलग कर दिया, टहनी से अलग कर दिया, फिर भी वो अपने जीवन को आगे बढ़ा रहा है। तो ये कैसे संभव हुआ? ये अनाक्सी श्वसन से संभव हुआ। अगर अनाक्सी श्वसन नहीं रहता तो अपने जीवन को आगे नहीं बढ़ा पाता। ये बात याद रख लेना। ऐसे ही याद रख लेना, बीजों में भी होता है, ठीक है, बीजों में भी होता है। अगर आप स्टूडेंट्स लाइफ में हैं और आप चना खाते होंगे रात में भिगोकर, मूंग या सोयाबीन आप रात में भिगोते हैं, तो आप देखते हैं सुबह के टाइम में वो अंकुरित हो जाता है। वो अंकुरित हुआ, इसका मतलब है कि वो अपने जीवन को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। अरे भाई, हम भी तो युवा हैं, आगे चलकर वृद्ध होंगे। अगर हम बिना ऑक्सीजन लिए अगर वृद्ध हो जा रहे हैं तो इसका मतलब हमने अपने जीवन को आगे बढ़ाया, यानी कि हमने रिस्पायरेशन किया, ऑक्सीजन नहीं मिला तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में किया होगा। तो बीजों में भी होता है, इसी वजह से वो अंकुरित हो जाते हैं। इसके अलावा जीवाणुओं में भी होता है, जीवाणु, जीवाणु में भी होता है। कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो एनारोबिक रिस्पायरेशन ही करते हैं और इसका बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल है, याद रख लीजिएगा, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर जीवाणु अनाक्सी श्वसन नहीं करते तो पता है हम दही का स्वाद कभी नहीं चख पाते, दही मक्खन पनीर का स्वाद कभी नहीं चख पाते, हम टोस्ट या ब्रेड का स्वाद की कभी अनुभूति नहीं कर सकते। हमारे हाथों से सिरका चला जाता, हमारे हाथों से अचार चला जाता, शराब मतलब चला नहीं जाता, मान के चलिएगा, शराब, वाइन, ये सब के सब जो बनते हैं, ये कैसे बनते हैं? ये किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा बनते हैं। किस प्रक्रिया के द्वारा बनते हैं? किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा। किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा बनते हैं। किण्वन का मतलब होता है फर्मेंटेशन। किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा बनते हैं। और किण्वन है क्या? जब जीवाणु अनाक्सी श्वसन करता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जटिल कार्बनिक को सरल में बदलता है, तो इसी क्रिया को फर्मेंटेशन कहा जाता है, इसी क्रिया को किण्वन कहा जाता है। और किण्वन के क्रिया के द्वारा ही ये दही, मक्खन और ये पनीर, ये टोस्ट, ये शराब, ये सारी की सारी चीजें, ये सिरका, ये अचार, ये सब जो बनता है वो जीवाणु के द्वारा बनता है। और तब बनता है जब ये क्या करते हैं, जब ये अनाक्सी श्वसन करते हैं। तो अनाक्सी श्वसन आपने समझ लिया। तो ये फलों की फलभित्तियों में, बीजों में और जीवाणुओं में होता है। और साथ ही साथ याद रख लीजिएगा, मनुष्य, मनुष्य में क्या होता है, तो याद रख लीजिएगा, यस, मनुष्य की गहराई में पाई जाने वाली मांसपेशियों में, मनुष्य की गहराई में पाई जाने वाली, मनुष्य की गहराई में पाई जाने वाली, मनुष्य की गहराई में पाई जाने वाली मांसपेशियों में, मनुष्य की गहराई में पाई जाने वाली किसमें, मांसपेशियों में भी, मांसपेशियों में भी होता है। गहराई में पाई जाने वाली मांसपेशियों से सर समझ में नहीं आया। गहराई का मतलब क्या होता है? हमारे फेफड़ों से जो बहुत दूर है, अंदर है, जहां पे ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता। अब एक बहुत राज की बात मैं बता रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। अब यहां पर आपने क्या सीखा है कि जब ऑक्सी श्वसन होता है तो 686 किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है, और जब अनाक्सी श्वसन क्रिया होती है तो कितनी, 56 किलो कैलोरी। जब आप सामान्य दशा में श्वास लेते हैं, जैसे इस समय आप बैठकर पढ़ रहे हैं और इस समय अगर आप श्वास ले रहे होंगे तो याद रख लीजिएगा लगभग 500 ml वायु आपके फेफड़े में प्रवेश कर रही होगी। कितना? 500 ml। और 500 ml इतने लंबे चौड़े शरीर को ऑक्सीजन देने के लिए पर्याप्त नहीं है। तब गहरी सांस लीजिए। गहरी सांस लेंगे अगर तो याद रख लीजिएगा गहरी सांस लेने पे लगभग 3500 ml वायु प्रवेश करती है आपके फेफड़े में। अभी तक 500 ml, और जब गहरी सांस ले रहे हैं तो कितना, 3500 ml वायु प्रवेश करती है। और 3500 ml आपके शरीर के कोने कोने तक हर एक कोशिका के पास जाती है, हर एक कोशिका के ग्लूकोज को विखंडित करती है और हर एक कोशिका ऊर्जा का उत्पादन करती है। बात समझ में आ रही है? और इसी वजह से आप अगर गहरी सांस लेते हैं, बाबा रामदेव ने क्या कहा है? बाबा रामदेव ने कहा पूरी दुनिया से कि अनुलोम विलोम करो। अनुलोम विलोम का मतलब है कि हम गहरी श्वास लेते हैं और छोड़ते हैं।
करते हैं आपने। तो जब गहरी सांस लेते हैं तो 3500 ml, 3500 ml, 3500 ml हर एक कोशिका के पास पहुंचा ऑक्सीजन, हर एक कोशिका ने ग्लूकोज को तोड़ा और हर एक कोशिका के पास ऊर्जा आ गई। अब आप ऊर्जा ऊर्जान्वित रहने लगे। अब आपके शरीर में अलग प्रकार की जोश, जुनून, उमंग आ गया है। बात समझ में आ गई होगी। नहीं तो क्या होगा? अब 500 ml लिया आपने, 500 ml लिया, अब 500 बेचारा यहां तक पहुंचते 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 खर्च हो गया। अब थोड़ी देर आपने काम किया, आप थक गए, आपके हाथों में, अंगुलियों में आपके क्या हो गया, अनाक्सी श्वसन के दौरान छप्पन किलो कैलोरी, जहां पे छह सौ छियासी मिलनी चाहिए थी वहां पे छप्पन मिलेगी, तो कितना काम करोगे भाई, कितना काम करोगे? बात समझ में आ रही है? और यहां पर एक बात और, जब अनाक्सी श्वसन होता है मनुष्य की मांसपेशियों में, तो हमारे यानी कि मनुष्य की मांसपेशियों में एक अम्ल जमा होता है, जिस अम्ल का नाम होता है लैक्टिक अम्ल। ठीक है, ध्यान से समझना, नोट में ये पॉइंट नोट करिएगा, नोट में ये पॉइंट नोट करिएगा। यानी कि व्यक्ति की मांसपेशियों में जब अनाक्सी श्वसन होता है, ठीक है, जब मनुष्य की क्या होता है मांसपेशियों में जब अनाक्सी श्वसन होता है, अनाक्सी श्वसन होता है, ठीक है, कहां पे, मनुष्य में। तो जब मनुष्य की मांसपेशियों में, मनुष्य की मांसपेशियों में, मनुष्य की मांसपेशियों में जब अनाक्सी श्वसन की क्रिया होती है, ठीक है, मनुष्य की मांसपेशियों में जब अनाक्सी श्वसन की क्रिया होती है, तो याद रख लीजिएगा, याद रख लीजिएगा कि तब जमा क्या होता है, तो उसकी मांसपेशियों में जमा होता है लैक्टिक अम्ल। कौन सा अम्ल जमा होता है? लैक्टिक अम्ल जमा होता है, ठीक है, लैक्टिक अम्ल जमा होता है। और लैक्टिक अम्ल का प्रभाव ये होता है कि ये मांसपेशियों में थकावट की अनुभूति करने, कराने लगता है। हमारी मांसपेशियां क्या होने लगती हैं? हमारी मांसपेशियां थकने लगती हैं। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, यूपीपीसीएस में ही पूछा गया है कि अधिक देर तक कार्य करते समय हमें थकावट की अनुभूति होने लगती है, क्यों? तो याद रख लीजिएगा लैक्टिक अम्ल के जमाव की वजह से। यहां पर एक महत्वपूर्ण बिंदु और मैं बता दूं कि लैक्टिक अम्ल जब जमता है तो मनुष्य को अस्थायी दर्द होता है। कौन सा दर्द होता है? तो मनुष्य को अस्थायी दर्द होता है। अस्थायी मैं क्यों कह रहा हूं? अस्थायी मैं इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि जब हम आराम करेंगे, जैसे हम दौड़ना प्रारंभ किए और दौड़ते दौड़ते हमारी मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल जम गया और लैक्टिक अम्ल जम गया तो वो दर्द करने लगी मांसपेशियां, और जब दर्द करने लगी मांसपेशियां हमने आराम किया, और जब हमने आराम किया तो पुनः हम तरोताजा हो गए। क्यों? क्योंकि वहां से लैक्टिक अम्ल हट गया है, वहां से लैक्टिक अम्ल क्या हो गया? हट गया है। तो ये बात विधिवत ढंग से आपको समझ में आनी चाहिए। यहीं पर एक बिंदु जो कि बहुत बच्चे गलत कर देते हैं, देखिएगा, एक दर्द होता है जिसको आप अस्थाई दर्द कहते हैं, ठीक है। अस्थाई दर्द, अस्थाई दर्द तब होता है जब मांसपेशियों में या शरीर के किसी हिस्से में यूरिक अम्ल जमा होता है, ठीक है। यूरिक अम्ल ये अलग चीज है, ये अलग चीज है, याद रख लेना। जैसे कि गठिया नामक रोग में, ठीक है, अगर गठिया किसी व्यक्ति को हो गया है, गठिया नामक रोग में शरीर में क्या जमा होता है? यूरिक अम्ल जमा होता है। यह भी सवाल पूछा गया है। और मेरा काम यही रहेगा कि आपको एनालिसिस करते हुए पढ़ाना, विश्लेषण करते हुए पढ़ाना, आपको उन सारे प्रश्नों पर डिस्कस कराते हुए पढ़ाना जो आपकी परीक्षा हेतु बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं, जहां से सवाल बहुत बेहतरीन तरीके से पूछे जा सकते हों। उन सारी के सारे मुद्दों पे हम बात करते चलेंगे, ठीक है। तो यूरिक अम्ल अगर जम गया तो गठिया, और लैक्टिक अम्ल जम गया तो आराम करो, उसके बाद लैक्टिक अम्ल हट जाएगा और पुनः आप तरोताजा फील करने लगेंगे। तो ये पूरी बात आपने समझ लिया होगा, ठीक है। अब यहां पे आपने क्या समझ लिया, बेसिकली आप जब बायोलॉजी पढ़ते हैं तो बायोलॉजी में आप ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ते हैं, यानी कि आप मानव के संदर्भ में सारी की सारी चीजों को पढ़ने की कोशिश करते हैं आपके यूपीपीसीएस के सिलेबस के अकॉर्डिंग। मानव कैसे श्वसन करता है, मानव कैसे उत्सर्जन करता है, मानव कैसे प्रजनन करता है, मानव कैसे पाचन करता है, मानव कैसे पोषण करता है, आप सारी की सारी चीजें मानव के संदर्भ में ही पढ़ने की कोशिश करते हैं। कुछ मूलभूत बातें जो है आप अन्य जीवों को विषय में समझ लेते हैं, वो अलग बात है, लेकिन आप ह्यूमन फिजियोलॉजी को ही केंद्र में मानकर सारी की सारी चीजों को पढ़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब यहां पे ध्यान से बातों को समझने का प्रयास करिएगा। हम यहां पर बेसिकली बात करेंगे एरोबिक रिस्पायरेशन की। यहां पर हम बात करेंगे किसकी, ऑक्सी श्वसन की, ठीक है। किसकी बात करेंगे, ऑक्सी श्वसन की बात करेंगे। तो जो ऑक्सी श्वसन होता है, ऑक्सी श्वसन के तीन चरण होते हैं। एरोबिक रिस्पायरेशन के तीन चरण होते हैं, तीन स्टेप में हम इनको बांटकर अध्ययन करना प्रारंभ करते हैं। पहला जो स्टेप होता है, पहला जो स्टेप होता है, पहला जो स्टेप होता है ऑक्सी श्वसन का जो पहला स्टेप होता है उसे कहा क्या जाता है, उसे कहा जाता है बाह्य श्वसन। ऑक्सी श्वसन का जो पहला स्टेप है उसे कहा जाता है बाह्य श्वसन, यानी कि एक्सटर्नल रिस्पायरेशन। उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है एक्सटर्नल रिस्पायरेशन, यानी कि बाह्य श्वसन। और दूसरा जो स्टेप होता है इसे कहा जाता है गैसों का, इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है गैसों का परिवहन, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेस, गैसों का परिवहन।
और तीसरा जो होता है इसे हम कहते हैं अंतः श्वसन, यानी इसे हम कहते हैं क्या, इंटरनल रिस्पायरेशन कहते हैं, इंटरनल रिस्पायरेशन कहते हैं। तो पहले चरण में क्या करते हैं आप, पहले चरण में आप यानी कि बाह्य श्वसन की क्रिया में आप क्या करते हैं, बाह्य श्वसन की क्रिया में आप बाहरी वायु को फेफड़े तक पहुंचाते हैं, फेफड़े तक क्या होता है पहुंचाते हैं, लंग्स तक पहुंचाते हैं, फेफड़े तक पहुंचाते हैं। मानव शरीर में एक जोड़ी लंग्स पाया जाता है और ये दोनों लंग्स एक संरचना से जुड़े होते हैं जिसको आगे चलकर मैं डायाफ्राम कहूंगा। अब ये ऑक्सीजन कहां पे पहुंचेगी, ऑक्सीजन पहुंचेगी फेफड़े में, और फेफड़े के अंदर कहां पे पहुंचेगी, फेफड़े के अंदर एक बहुत महत्वपूर्ण संरचना होती है जिसका नाम होता है एल्वियोलाई, जिसको हम बोलते हैं कूपिकाएं या जिसको हम बोलते हैं वायु कोष्ठक। वायु कोष्ठक में यह पहुंचेगी। ये पूरा स्टेप बाह्य श्वसन कहलाता है। लेकिन मैंने श्वसन का उद्देश्य क्या बताया है, श्वसन का उद्देश्य मैंने बताया है कि किसी कोशिका के द्वारा ऊर्जा यानी कि एटीपी को प्राप्त करना ही श्वसन होता है, और कोशिका के पास तब तक ऊर्जा नहीं रहेगी जब तक ग्लूकोज नहीं रहेगा और ऑक्सीजन नहीं रहेगा। तो हमने जब श्वास लिया तो ऑक्सी श्वसन का पहला स्टेप होता है बाह्य श्वसन, जिसमें बाहर की वायु को आपने फेफड़े तक लिया, यह पहला स्टेप। अब ऑक्सीजन फेफड़े में है, लेकिन फेफड़े में ऑक्सीजन रहने से ऊर्जा नहीं मिलेगी कोशिका को। कोशिका को ऊर्जा तब मिलेगी जब ये ऑक्सीजन पहुंचेगा कोशिका के भीतर। इस वजह से स्टेप नंबर दो पर चलना पड़ेगा, यानी कि इसका ट्रांसपोर्टेशन करना पड़ेगा, यानी कि इसका परिवहन करना पड़ेगा, यानी कि इसको ले जाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, हम ऑक्सीजन को यहां से उठाते हैं और लेते जाते हैं कहां पर, हम लेते जाते हैं कोशिका तक, हम कोशिका तक पहुंचाते हैं और ये ऑक्सीजन पहुंच जाती है कहां पर, कोशिका तक। ये हमारा स्टेप नंबर क्या है, दूसरा, यानी कि जिसको हम गैसों का परिवहन कहते हैं। और तीसरा स्टेप होता है अंतः श्वसन। अंतः क्यों? कोशिका के बाहर ये सारी क्रियाएं हो रही थी तो ये बाह्य श्वसन, अब कोशिका के अंदर हो रही है तो इसको आप क्या कहेंगे, अंतः श्वसन। इसे आप क्या कहेंगे, इसे आप कहेंगे अंतः श्वसन। अब ये ऑक्सीजन कैसे इस ग्लूकोज को तोड़ता है, ये कैसे इस ग्लूकोज को विखंडित करता है, ये कैसे इस ग्लूकोज को जलाता है, तो यहां पर आप दो प्रक्रिया पढ़ेंगे, एक क्रेब्स और दूसरा ग्लाइकोलिसिस, एक ग्लाइकोलिसिस दूसरा क्रेब्स।
इस प्रक्रिया के द्वारा ये ऑक्सीजन ग्लूकोज को तोड़ता है, जो मैंने रिएक्शन आपको बताया है। कौन सा रिएक्शन मैंने आपको बताया है, ये ये रिएक्शन, ठीक है, कि ये आप याद रख लीजिएगा। अब ये ऑक्सीजन इस ग्लूकोज को तोड़ेगा और जब तोड़ेगा तो क्या निकलेगी? ऊर्जा। तो क्या निकलेगी? एटीपी। और ये ऊर्जा जब मिलेगी तब हमारा शरीर क्या होगा? कार्य करेगा। तो एक छोटा सा सेगमेंट मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है। उद्देश्य बस इतना है कि जैसे इस जटिल टॉपिक को लेने का उद्देश्य बस इतना है कि क्या आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं, क्या मेरे अध्यापन शैली को आप समझ पा रहे हैं, क्या मेरी भाषा शैली को आप समझ पा रहे हैं। विश्वास मान के चलिएगा कि कोई भी कोर कसर इस बैच में नहीं छोड़ी जाएगी और गहराई में जाते हुए इन डेप्थ में सारी की सारी चीजों को हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। बहुत शानदार तरीके से इस बैच को डिजाइन किया गया है और खुद alok सर के निर्देशन में ही ये सारी की सारी बैचेस चल रही हैं। तो बहुत ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ में आप सभी लोगों को मैं आमंत्रित करता हूं इस बैच के लिए। जुड़िए, दिल खोल के जुड़िए और आंख मूंद कर जुड़िए इस बैच में। निश्चित रूप से आप अपने आप को औरों से अलग पाएंगे। निश्चित रूप से आपके अंदर एक आमूल चूल परिवर्तन देखने को मिलेगा। जब आप पढ़ेंगे तो आपके अंदर एक गजब का कॉन्फिडेंस भी देखने को मिलेगा। यहां पर पढ़ते समय आप यूपीपीसीएस की भांति सोचने का अप्रोच निर्मित कर लेंगे। जैसे एक यूपीपीसीएस का एस्पिरेंट सोचता है, समझता है और बहुत ढेर सारी चीजों को देखने का, विश्लेषण करने का उसका तरीका बदल जाता है, ठीक उस प्रकार से आप सोचने लगेंगे। एक सामान्य सी चीज एक सामान्य से व्यक्ति के लिए सामान्य होती है, वहीं पर एक यूपीपीसीएस का एस्पिरेंट का अगर आप व्यू देखेंगे तो वो एकदम अलग तरीके का होता है। तो उन सारी चीजों को यहां पर पढ़ाया जाएगा, समझाया जाएगा और जैसा कि मैंने बताया कि कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ा जाएगा आपके लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में और इसके आगे की कहानी पर भी हम बातचीत करेंगे, ठीक है। अपने अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी लोगों को अनंत शुभकामनाएं। Thank you, नमस्कार, जय हिंद।